ओले सत्गुरु दे भगवान की जय, सच्चे दर्बार की जय, प्रिये सत्संग्यों, काफी समय से जब से लॉकडाउन हुआ है, तब से आप सोशल मेडिया के माध्यम से श्री गुरु महराजी के विचाद सुन रहे हैं, और महराजी की प्रेणाएं, महराजी की निर्देश, महराजी की आग्याएं, हम सुनते हैं इस मंच से, महराजी के पवित्र मंच से, जिसे दिव्य जोती जागरती संस्थान का मंच भी कहा जाता है, क्योंकि दिव्य जोती जागरती संस्थान श्री गुरु महाराजी की विराट दे है क्योंकि असीम शक्ती ससीम होकर आती है लेकिन उसकी विराटता उसके मिशन में होती है महाराजी को सभी लोग दुनिया के नहीं मिले प्रेमी जितने भी जुड़े है नहीं दर्शन हुए नहीं आप आए लेकिन दिव्य जोती ज्गरती संस्तान के माध्यम से सभी महाराजी के नाम से परिशिते हैं इसलिए मिशन महाराजी की विराट देः है और मिशन के माध्यम से पूरे देश और दुनिया में जहां-जहां भी प्रैसेंस है महराजी की प्रेढ़ाएं उन तक पहुँछ रही है शिरिग्रु महराजी को उनकी समाधी को 7 सल हो जाएंगे इन 7 सालों में महराजी की अनेकौं प्रेढ़ाएं महराजी की इच्छाएं क्या अनुभवों के माद्यम से सामने आई और वैसे तो हमेशन इस मंज़ से महाराजी direct instructions देते रही है समझाते रहे हैं, बताते रही है क्या करना है तुमें, तुम्हारा जीवन का लक्ष क्या है तुम्हें आगे बढ़ना है, तुम्हें महान कार्य करना है लक्ष तक पहुँचना है तुम सधारण नहीं हो बहुत सारी चीज़े माराजी ने हमारे सामने रखी 2014 से पहले समादी से पहले भी माराजी जब से मिशन शुरू हुआ है ऐसी बाते करते रही है बताते रही है समझाते रही है ये बात अलग है कि हमें कितना समझाया हमने कितना समझा लेकिन माराजी उसको बताते रहे है आज मैं चाहूँगा क्योंकि माराजी की बाते की जाए ये समय है क्योंकि उन्होंने विश्व कल्यान के लिए मानवता के लिए इतना बड़ा कार्य किया इतना बड़ा एक मिशन संगठन खड़ा किया है जिसमें हजारों जिसमें हजारों परचारकों ने अपने जीवन की यहूती दी है जिसमें हजारों सेवादारों ने अपने जीवन की सादिकाओं ने अपने जीवन की यहूती दी है ऐसे मिशन के बारे में चर्चाएं होनी चाहिए सादक समझ पाएं कि कितने महान मिशन के साथ वो अपने आपको सौभागशाली समझ पाएं कि हम कैसे मिशन के साथ जुड़े हैं महरा जी का मिशन क्या है मैं थोड़ा अतीत में जाऊंगा वैसे तो आप आपके जीवन का भी अतीत से परिचित है कोई दस साल से कोई बीस साल से कोई पचीस साल से लेकिन आज उन चीज़ों को याद करना बहुत ज़रूरी है सजनों प्रेमियाँ मेरे को जहां तक याद है इस मिशन के बारे में 1987 के बाद तकरीबं 30-32 साल का सफर लेकिन उस से भी पहले 5-7 साल पहले जब से माराजी एक छोटे से इलाके में आए नूर महल के अंदर पहुंचे और उन्होंने इस महान मिशन की अरंब किया और उस वकत मिशन का नामनी केवल सत्संग भवन कहते थे जहां माराजी ठहरे सत्संग भवन 1987 के बाद एक रूप मैं ये कहना चाहता हूँ ये समादी की जो भूमिका ये अचानक नहीं बनी मुझे आज लग रहा है जैसे कनेक्ट कर रहे हैं ये बाते याद करते हैं ये भूमिका तुमारे ने तीस साल पहले रख दी थी लेकिन किसी को कुछ पता नहीं था वो योजनाबत तरीके से अपना काम कर रहे थे अगर मैं सफर को थोड़ा सा चलू ब्रीफ करूँ आपके सामने तो मैं समझता हूँ कि हमने उस वकत माराजी ऐसी बाते हम जब नूरमेल जाते थे सुनते भी थे प्रेमियों से सुनते थे कई बाते माराजी के मुख से सुनते थे कई वहाँ जो बहुत नजदीक प्रेमी होते थे उनसे सुनते थे क्या सुनते थे कि विश्मे शानती इसी ब्रहमग्यान से आएगी महराजी कहते हैं कि ये परचार पूरे विश में फैल जाएगा जबके नूरमेल से बाहर कोई जानता ही नहीं था उस वक्त नूरमेल के लावा कोई क्योंकि वहां भी कुछ गिंती के सेंकडों की गिंती होगी कुछ और जादा नहीं लेकिन बाते बहुत बड़ी थी और उस वक्त ये नारा भी हमने सुना था वहां जब वहां प्रोग्राम होता था नारे लगते थे विश में शानती कैसे आएगी ब्रहमग्यान से और ब्रहमग्यान कहां से मिलेगा यह मिशन की रिजिस्ट्रिशन के बाद की बात है जब यह नारा शुरू किया गया जब दिव्य जोती जागरेती संस्तान रिजिस्टर्ड हो गया तो ब्रहमग्यान कहां से मिलेगा दिव्य जोती जागरेती संस्तान से तब भी तो कुछ खास नहीं था महराज जी ने कहना कि ये परचार के अंदर बहुत सारे लोग आ जाएंगे कितने परचार रखोंगे कितने सादू सन्यासी होंगे भगमाधारी होंगे पूरे देश में फैल जाएंगे और परचार ऐसे फैलेगा जैसे सूखी गास पर आग फैलती चारो तरफ कोई कुछ नहीं कर पाएगा कोई दुनिया की ताकत इसे रोक नहीं पाएगी ऐसी ऐसी बाते करते थे बहुत परचारक आएंगे देश के हर स्थान में हमारे आश्रम बनेंगे तो मैंने एक बार पूचा मारे जी दिल्ली में भी बाश्रम बनेगा क्योंकि हमें लगता था कि ये तो स्वपन लग रहा था क्योंकि नूरमेल से बाहर तो कोई जानता ही नहीं था मारे जैंगे हाँ हाँ नूर दिल्ली में भी होगा बंबई में भी होगा कलकता में भी होगा मदरास में भी होगा एसी बाते चैपते थे अच्छा मार minder जी हाँ सब देश में हमारा परचार पहलेगा और इस ब्रह्म ग्यान से बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा बहुत बड़ा संगठन बनेगा ऐसी ऐसी बाते सुनके कई बार ये मन है मनुष्य का समझ नहीं आती भांता नहीं है क्योंकि उसके बातों को कौन डिकोड कर सकता है उसके विचारों को कौन समझ सकता है किसकी मती है इतनी इसलिए नहीं समझ पाते थे ये किंजे चला तो माराजी किया गया क्योंकि माराजी के चड़नों में प्रेम उन्होंने जोड़ दिया था किरपा की थी इसलिए हर एक बच्छे बच्छे के अंदर बुड़े के अंदर जवान के अंदर जितने प्रेमी भी उस वकत थे इतने जोश से लवा रेज रहते थे कि क्या कर देंगे ये कुछ चंद लोग ही क्या कर देंगे और उनको देखे बहुत जोश आता था बहुत हिम्मत आती थी कमाल है कुछ तो चकर था चबरदस चकर था तो माराजी ने वहाँ हमें भी 1990 में दिल्ली में अरंब करने की आग्या दे दी मुझे याद है 15 फरवरी 1990 1990 में दिल्ली में एक छोटे से कमरे से लेके परचाश रू किया माराजी को जाके कहना माराजी कोई आता है नहीं कोई सुनता नहीं क्या करें धैरे रखो एक समय आएगा दुनिया सुनेंगी बहुत सुनेंगे बहुत लोग आएंगे माराजी 57 लोग नहीं आते सुने नहीं आप चलते चलो आगे बढ़ो 1991 में एक साल चार पांच मीने बाद रिजिस्टरिशन संस्था की हुई एक साल तक चपलें घिज गई के संस्था रिजिस्टर कर रहे हैं हमारी संस्था रिजिस्टर तभी हम परचार कर पाएंगे 1991 21 जून को संस्था रिजिस्टर हुई उसके बाद ये परचार 1991 से 1995 तक स्ट्रेट सपष्ट सच सच आग सच सच एक आग है तो ऐसे परचाश्रू हुआ उसमें भी सूर्मा लोग निकले उसको सुनके भी ऐसे सच को स्विकार करके भी लोग आगे आए और ये संगठन को ताकत मिली और धीरे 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 ये आगे बढ़ने लगा 1995 में महराजी ने इस सिस्टम में काम में थोड़ा चेंज किया राम कताई शुरू कर दी राम कताई शुरू कर दी यह एक नई चीज थी एक पस्ट मैसेज दाता ससंगा अब कता के माध्यम से कता में वो अध्यात्मिक पहलों को लोगों के सामने रखें जिसका परिणाम क्या हुआ कि लोग इसके माध्यम से आगे आने लगे काफी दो तीन चार साल पांच साल तक ये राम कताई चली फिर लोगों की मागाने इतनी बड़ी आकता होती है भागवत कता भी हो फिर भागवत कता भी शुरू हुई तो ये चलते चलते ये दो साल के बाद भी लेकिन दो साल बाद क्या हुआ दो साल बाद महराजी की कृपा से पीतम और आश्रम की जमीन हमें अलोट हो गया और उदर पंजाब में 1982 से ये मिशन शुरू हुआ और उन्होंने भी 1995 के अंदर जो हाँ आज आश्रम है ये आश्रम की जमीन ले ले मतलब एक विराटा धारन करने शुरू कर दी मिशन ने जो महराजी के विजन सपने हैं वो साकार होने लगे सामनी आने लगी जो जो गल चितना चेते संसो गाली रभी जो कभी कोई सोच नहीं सकता वो चीजे घटी तोने लगी 1997 में पीतंपुरा का आश्रम बनना शुरू हो गया और 1998 में कंप्लीट हो गया और उसके बाद 1999 मतलब दो साल के अंदर मतलब परजार का भाव होगे हम पीतंपुरा के आश्रम को बड़ा आश्रम कहते थी क्योंकि उससे पहले चोटी से आश्रम में थे मुझे क्योंकि मैं शुरू से दिली रहा हूँ इसलिए मुझे ज़्यादा दिली का ग्यान है लेकिन मुझे पंजाब का नूरमल क्योंकि वो विराटा भी बड़ी विराट रूप में सामने विशाल रूप में सामने आती गई पता ही नहीं लगा किस वकत क्या से क्या बन गया यह उसकी कृपा जैसी सूक्ष में शक्ती आज उसकी काम कर रही है उस वक्त भी स्थूलता के सासा स्थूल शरीर के सासा सूक्ष में शक्ती भी उसकी काम कर रही थी इसलिए भया ऐसा असान नहीं है इतना बड़ा संगठन मैं तो आज की बात करता हूँ साथ साल बाद भी क्या रंग है कैसी जनूनियत है कैसा प्रेम और पागलपन है जो प्रेमी है जिनमें प्रेम है वाज भी लगे है जी जान से लगे है नमन करता हूँ मैं उनको उनकी श्टद्धा को उनकी निष्ठा को सजनों उसके बाद पीतम पुरा अश्रम बना खूप परचार बढ़ने लगा और उदर पंजाब में भी बढ़ने लगा श्टीट पकड़ने लगा और नन्यानौनवे में यह सोछने लग है कि यहां पीतम पुरा आश्रम भर गया बेस्मेंट भर गई, मैजनें भर गई, बार ग्राउंड बर गया, सड़क पे टेंट लगाने लगए, पार्किंग ब्लॉक होने लगी, तो बड़ी चिंता होने लगी, ऐसे कैसे चलेगा, बड़ा डेंजरस है, बदला पबलिक को बाहर निकलने का लिए, इतना रश्य हो जात है, और महराजी भी आके उसी में रहते थे, और वहाँ अटेंड करते थे, सत्संग भी करते थे, 1999 में ये योजना बनी, कि अभी आगे कुछ करना जाए, तो दिव्यधाम आश्रम की स्थापना हुई, 2000 सन के अंदर, ये लिया, और इस पावन धर्ती को नमस्कार, कि महराजी अक्तूबर, 2000 सन के अंदर, स्वायम इन खेतों में, जब गेहूं बॉई हुई थी, जिस वकत कीचर था, जिस वकत कोई बांडरी नहीं थी, खेतों के अंदर आकर महराजी ने अपने चरण यहां रखे, और घोशना की, कि ये स्थान ऐसा स्थान बनेगा, यहां इन सडकों पर, देशी के सासत विदेशी लोग भी हुमेंगे, ग्यान की तलाश में आएंगे, यह बातें बहुत बड़ी लगती थी उस वकत, समझ नहीं आ रहा था कि यह सच में हो जाएगा, यह कैसे होता चला गया, अभी दिमाग नहीं काम करता, सोच नहीं पाता, इंस खुलने लगी, लोग आने लगे, और महराजी यह भी कहते थे जब, कि एक समय आएगा परचार बहुत तेजी से बड़ेगा, विरोध भी बहुत होगा, विरोध भी होगा, परचार भी बड़ेगा, यह समय काल शुरू हो गया, 2000 सन के अंदर, मतलों यहां शुरू आथ हु और दिली के सिस्टम में भी, मैनेजमेंट में थोड़ी थोड़ी चेंजे शुरू करने लिए, किसी की समझ में नहीं उसकी योजना क्या है, वो करने क्या जा रहे हैं, क्योंकि उनका विजन तो 2014 पर ठिका हुआ था कि मैं समाधी में जाने से पहले पहले क्या करना है, और बुला के कहते हैं कि अप परचार बहुत बड़ेगा, तो कोई सिस्टम है आपके पास? इंटर्नल कंट्रोल करने का मारा जी अमें तो कुछ नहीं पता कुछ आता नहीं सधारन से लोग हैं कुछ पता नहीं मारा जी क्या कर माई केते हैं कोई सिस्टम और कहते हैं किरपा करते हैं करवा लेते हैं ऐसे लोग साथ संगठित हुए उन्होंने एक और्गनेशन का इंटर्नल सिस्टम उस वकत नूरमेल और दिल्ली परचार था देश के अन्य भागों में नहीं था सिस्टम डवेल्प किया जिसको माराजी ने स्वैम अपना पूरा टाइम दे के क्रेक्शन करानी ऐसे करो इसमें ऐसे नहीं ऐसे करो माराजी की बड़ी करपा सब करने कराने वाले आप है लेकिन पीछे रहते किसी को कुछ नहीं पता सिस्टम बना उसके बाद परचार सच में बड़ी तेजी से बरांचे इस खुनने लगी देश के कोने-कोने में शाकाइं खुलने लगी, उदर पंजाब की अंदर परचार बढ़ने लगा, अचानक, विरोध भी बढ़ रहा है, परचार भी बढ़ रहा है, सब हो रहा है, और ये गती जबरदस चली पांच-छे सार, अचानक 2009 की अंदर, आठ की अंदर, कोई प्रोग्राम की योजना बनी, तो दिव्य उद्वोधन प्रोग्राम किया गया, सितियां क्या थी, क्योंकि मैं बहुत गहराई में नहीं जाओंग, इतना टाइम नहीं है, यू ट्राइ टू अंदर्स्टेंड, आप समझने की कोशिश करो, कि वो क्या दिव्यता उसकी, क्य क्या दिव्य शक्ति है, कैसे वो अपनी दिव्यते से क्या क्या कर सकते है, और हमें प्राउड होता हम ऐसे गुरू के शिष्य है, हमें मौका मिला है, हमें अवसर मिला है, अनमोल समय मिला है हमें, कहीं छूट ना जाए, बस यही प्रार्तना, क्योंकि हम है कैसे हैं, हमारी background कैसी हमने जानते हमें कोई अध्यात्म का ग्यान नहीं सब माराजी की किर्पा बस प्रारतन हर श्वास में यह निकलती माराजी अंतिम श्वास बस आपके चर्णों में निकले और कोई इच्छा नहीं जिंदगी की बहुत क्रपा है आपकी बहुत कुछ दी इस काबिल नहीं है जो आपने प्यार दिया है जो मौका दिया है हमारे जैसे लोगों को क्योंकि मुझे याद है 2003 में जब माराजी को एक बार कहा माराजी हमें बहुत परचार बढ़ रहा है माराजी हमें समझ नहीं आता कैसे कर दो माराजी के जितना होता कर लो करने वालों ने अभी आना है वो बातें भूली नहीं है और अब सब को सपष्ट हो रहा है इन साथ सालों में समाधी काल के अंदर माराजी के हर योजना साकार रूप ले रही है सकार होती जारी, दिखने लगी है, मैसूस होने लगी है, स्पष्ट होने लगी है, तो 2009 में दिव्य उद्वोधन प्रोग्राम किया गया पंजाब में, उसके बाद महाराजी बहुत जल्दी में, समय जो नजदी का रहा था, बहुत जल्दी में, बड़ा प्रोग्राम करना है, सब को एकठे करना है, सब प्रेमियों के एक जगा, क्योंकि उनको अपने अब जो विचार थे, उसको डीकोड जो करना था, क्योंकि ये कोडिंग रह जाती हमें, समझ नहीं आती, डीकोड करना था, तो 2010 के अंदर, दिव शान्ती महुत्सव, नूर मेल के अंदर, और पंजाब की संगत ने, इस्पेशली उनको बदाई कि उन्होंने, महाराजी की उस सेवा को उतन, सारे देश ने साय योग दे, लेकिन जो सेवा की, जिस तरीके से प्रोग्राम हुआ, आनेक्सपेक्टेड, आनेक्सपेक्टेड, लोग हैरान थे, इतना बड़ा संगतन, इतनी बड़ी पब्लिक, और इतना जबरदस कारिक्रम, और उसके अंदर, महाराजी ने, क्या मेसेज दिया, उठो, कर लो, एक जागरती, एक कर लो, संदेश दिया, उसके उपर कोई शिकायद नी कर सकते, हमी आलसी बने रहे हैं, हमी लापरवा बने रहे हैं, हमी बेफिकर बने रहे हैं, लेकिन महाराजी ने, उस प्रोग्रम के अंदर याद करना, आप में से बहुत सारे लोग उसमें थे, लेकिन, महाराजी ने सब को कहा, ये समय है, करने का, ये समय है कुछ कर-दिखाने का, ये सेवा का समय है, ये आपको वो ग्यान मिला है, जिस ग्यान के सामने कुछ भी असमभव नहीं, किवल निष्ठा, समर्पण और प्रार्थना साथ होने चाहिए, कोई काम संभव नहीं है अब थोड़ी साथ साल की भी डिकोडिंग करेंगे तो उसके बाद 2010 का प्रोग्राम हुआ गती फिर वैसी और और बढ़ गई और 2012 का प्रोग्राम दिवशांती माउट सोगा उसके अंदर तो माराजी ने म्यूजिक बंद करा के भजन सुनवाए और कहा ध्यान से सुनो समझो इसको म्यूजिक बंद करो क्यों कराया भई? वो कुछ समझाना चाहते थे वो हमें ट्यून करना चाहते थे हम ट्यून हो जाएं उन विचारों के साथ पर इतनी एकागरता इतनी वो नहीं थी ना इसलिए बहुत अच्छा मारे बहुत बड़ी बहुत अच्छा प्रोग्रम बहुत बड़ी लेकिन उन्होंने म्यूजिक बंद कराके जो विचार दिये क्या दिये कभी डगमगाना मत शद्धा और विश्वास को हर दुबिदा में हमें पाओगे हर पल अपने पास क्योंकि समय जो आ रहा था ऐसी सिच्वेशन बननी थी आगे तो होंसला दिया हिम्मत दिया जुड़े रहेंगे जो कि हमारे तपसे निर्मित नीड से हीरों से वो अलग दिखेंगे काच्छ के जुड़े रहना किस से दिव्विजोती जागरत संसान मेरा नीड है यह मेरा गोंसला है इससे जुड़े रहना और जो जुड़े रहेंगे वो हीरों से काच्छ के टुकड़े नी रहेंगे वो हीरे बन जाएंगे वो समर्थ रखता है काच्छ के टुकड़ों को हीरे बनाने का समर्थ रखता है इसलिए उसने संदेश दिया तुम जोड़े रहना क्योंकि उन मालू मैं गाइब होना है मैं निकलना है मुझे सुक्षमता में जाना है मुझे स्थूलता छोड़नी है ये गबराना जाएं पहले से आगाह कर दिया जुड़े रहेंगे जो के हमारे तपसे निर्मित नीड से हीरों से वो अलग दिखेंगे काच करीज की बीड़ कोयल का माधुरी ना छिपता कागों के शोर में सिर्फ तुमारे हातों होगी विजे पता का भौर में याद रखना जो जुड़े रहेंगे कब उस काल में आने वाले समय की इंस्ट्रक्शन दे जा रही थी सावधान किया जा रहा था सज्जनों सिर्फ तुमारे हातों की विजे पता का भौर में अरे लिखोगे कल नव युग का एक नहीं इतिहास तुम तुम नव युग का इतिहास लिखोगे हर दुविदा में हमें पाओगे हर पल अपने पास तुम कभी डगमगाने मद देना शद्धा और विशास तुम ऐसा सद्गुरू जो भविष्य को सामने रख रहा है सद्गुरू सांचा क्या करें जियो सिखन में चूग वो क्या करें हम उसने कैसे लोगं को इकठा किया सधारण सधारण से सधारण और काम कितना दिव्य से दिव्य उन से करवा रहे है यह समर्थेवान की बात है भया हमारा कोई मान नहीं करना चाहिए यह उसने शुकर है हम जैसे लोगों को मौका दिया है समझने की बात है तो यह यह शब्दों की डिकोर्डिंग होगी सिर्फ तुमारे हाथों की विजय पता का सिर्फ अरे लिखो के कल नवी युग का एक नहीं इतिहास दो हम इतिहास लिखने वाले लोग आप लेकिन उसने सब पर बरावर किरपा की है कौन होगा आप सब में से जिसको समय नहीं दिया उसने सब को समय दिया है कैसे वो कर लेते थे मैनेज सब को अटेंड कर लेते थे सबसे बाते कर लेते थे कमाल है ये बाते तब समझ नहीं आई ये बाते 2014 के बाद ही दिमाग को खलाने लगी है चुबने लगी है पश्चाताप होने लगा है दुख होने लगा हमने क्या खोया कितना खोया हम नहीं समझ पाए माराजी बिठा बिठा के सुनवाते थे किये करते थे क्योंकि माराजी तो कहने के साथ उन्होंने सत्संग के माध्यम से उन्होंने भजनों के माध्यम से उन्होंने अनुभवों के माध्यम से उन्होंने पास बिठा के समझाने के माध्यम से क्या चीज नहीं बताई? सब चीज समझाई, सब चीज बताई, लेकिन समझने वाले ही, हमारे जैसे मूं रखते हैं, नहीं समझ आया? हाँ जी, मारे, मारे, जैस, सद्ग्रू माहाराज कीज़े, सचे अद्रबार कीज़े, लेकिन जो वो समझाना चाहते थे वो अब समझ आ रहा है यह उसकी करपा है लेकिन इसके हर श्वास में प्राथना भी होने चाहिए मालिक, हे सत्गुरू तेरे जैसा नहीं मिलेगा तेरे को हमारे जैसे लाखों मिल जाएंगे क्योंकि हमारे में तो कोई गुण नहीं नहीं गुणू नहीं कच विद्या किस चीज की विद्या कौन सा गुण है इसलिए मान का तो कोई स्थान ही नहीं कोई मान कर सके वो दाता है, समर्थ हिवान है इसलिए सज्जनो 2013 में राश्च चिंतन मिला कै और 2013 में कहते हैं कि जो 2014 में होली का प्रोग्रम रखा है न उसे गैंसल कर दो सारे हरान मारे जी होली का तो एन्वल प्रोग्रम है, लोग साल भार इंतिजार करते हैं, नहीं मारे कहते हैं इस बार नहीं करें किसी को क्या पता ता चक्कर क्या है क्या होने वाला उनकी योजना तो 28 जनवरी fix हो चुकी है उसके बाद हो ली क्या है फीर तो हो ली तब होगी जब एक एक नया सवेरा होगा फिर तो क्या हो ली होगी जिसमें रेंगी नहीं कैबल दिल मन रंगे होंगे दिल रंगे होंगे, भाव रंगे होंगे फिर तो वैसी हो लिए मारा जी जानते हैं अच्छा मारा जी, जो आग गया मारा जी कर दी कैसल बहुत सारी ऐसे एक्जमपल्स हैं लेकिन इन साथ सालों में मारा जी नी जब समाधी ली उस वकत इतनी समझ तो थी नहीं मारा जी इशारे तो दिये थे पहले भी बहुत साल, लेकिन समाधी का कौन कहां तक सोचता है मेरे को याद है 1990 की बात मारा जी के पास एक बार गया मारा जी कहते हैं, क्या करते हो मारा जी कोई सत्संग तो सुनता नहीं कोई आ जाता है सारे लोग इतना सुना देते हो दोवारा गली में नहीं आता तो बाकी जब कोई नहीं होता तो बना लेते हैं, रोटी बना लेते हैं, खा लेते हैं सो जाते हैं, और साधना कर लेते हैं बस यही काम मारे को टेक है अभी आपको सेवा करनी है जखन तक संदेश पहुंचाना है लोगों को समझाना है यह संदेश देना है परचार का समय है महराजी ने यह बात कही जिस दिन समाधी का समय ऐगा आपको संमने बिठा के ऐसा कर देंगे जहाँ जन्मों तक नहीं पहुंच सकता वहाँ समाधी लगजेगी ये मुझे कहा हुआ है 1990 में तो वो इतना सा मर्थ रखता तो उसके लिए समाधी क्या चीज़ है लेकिन उस वकत भी ऐसा शेतान ने चक्कर चलाया बहुत ब्रहमित ब्रहम फैला शेतान को मौका मिला वो व्रोधी उगर हो गए और उसमें शेतान का ऐसा खेल केस कोड केचारी हमने कहां बच्चे थे जब आए थे ना इन सब चीज़ों का पता था ना कभी सोचा था लेकिन करवाने वाला समर्थ यह सब करवा लिया उस वकत उस वकत साड़े तीन साल का कठिन समय कैसे बीता कैसी हिम्मत उसने दी कैसे लोगों से फेस करते थे कैसे मैं अपनी नहीं सब जितने लोग भी तब तक जिस चाहे समर्पित लोग सादू सन्यासी हिकारे करता उन सब की निष्ठा को नमन है जिन्हों ने तब तक भी अपनी आपको संभाले रखा और उस संघर्श को किया और उस समय चार जून 2017 को क्योंके मारा जी अनुवों के माद्यम से समझाते रहे केस के ताइम पे भी जब कोट में केस था तो हो कि माध्यम से गाइड करते रहें, इस चीज का ध्यान रखना, यह देखना, ऐसा करना, उसका ध्यान रखना, यह सब होता रहा है, और 2017, 4 जून को, एक सादक को मारे ने अनुभव कराया, और वो अनुभव, मैं उसको अनुभव कहूं, मैं उसको भविश्वानी कहूं, मैं उसको तुर्की बानी कहूं, मुझे नहीं समझ है, लेकिन क्या शब्द, वो हिम्मत है, वो संबल है, वो मार्क दर्शन है, और इस अनुभव को मैं अगर पाँच हिस्सों में बांटूं, चार हिस्सों में बांटूं, तो आपको समझ आएगा, पहला हिस्सा तो जिसमें मा कोशना की है, उनके आने का, उनका मिशन स्थापित करने का, ए दिव्यश ग्यान, ए ब्रह्म ग्यान से क्या हो सकता है, ये उसका संदेश दिया है, दूसरा हिस्सा है, जिसमें उनका मामत्व, ममता, जिसमें उसका प्रेम जलगता है, जिसमें उस माँबाप की भूमी का जल जा ठीक से चल तेरे सामने से मस्याया आ सकती है चितावनी और उसके बाद समधान क्योंकि ये इतना बड़ा संगर्श था ना साड़े तीन साल से चल रहा है 2014, जनवरी 2014 से लेके जून 2017 तक क्योंकि जिसमें बहुत मन्विथित रहा हर वक्त लेकिन साथ-साथ काम करने की, परचार करने की भी इमारे शक्ती देते थे ये भी साथ-साथ चल रहा था उस वकत और अन्तिम, चौथा हिस्सा उसका क्या है? जिसमें भविशवाणी है जिसमें सब कुस्पष्ट कर दिया है जिसमें घोशना है उनकी आने की गजब का अनुभव है उसका एक एक शब्द हम सब को ब्रोज बार बार सुनना चाहिए वो ताकत है वो शक्ती है वो सहवर्दक विचार है महराजी के और जिस सादक को कराया उसको बिलकुल जोड़ दिया अपने अंदर आधी रात को अकाशवाणी अकाशवाणी कभी सुना करते थे अकाशवाणी भी होती है लेकिन स्पष्ट होई है और ये शब्द महराजी के ही है और कोई करी नहीं सकता किसी में क्या हिम्मत है कैसा मर्त है ऐसा दिव्या किसी ना किसी माध्यम से किसी ना किसी के द्वारा संदेश देते रहते हैं और उसकी घोशना नमबर वन पे आती है वो अनमबर की घोशना क्या है बनाएंगे तुम सब को हम दिव्य इतना के दुनिया भी चरणों में आके जुकेगी बनाएंगे तुम सब को हम दिव्य इतना के दुनिया भी चरणों में आके जुकेगी बनाएंगे तुम सब को सुख, सिंदू, निर्जर शांती की धारा कभी न रुकेगी बनाएंगे मतलब फ्यूचर भविष्ट की एक योजना बताई है बनाएंगे तुम को हम दिव्य दिव्य वो बनाने ही आता है मानवता पे काम करता है, मनुष्य पे काम करता है मनुष्य अच्छा बन जाएगा तो ये स्रिष्टी को अच्छा बना सकता है ये स्रिष्टी को बहुत सुंदर बना सकता है इंसान बिगड़ा तो सब कुछ बिगड़ गया इंसान अच्छा बन जाएगे तो स्रिष्ठी अच्छी बन सकती तुमारा जब भगवान अपना कारे करता है सद्गरू बन की आता है तो सद्गरू का कारे ही मनुष्य पर काम करना है बनाएंगे तुम सब को हम दिव्य इतना ऐसे अलौकिक बनाएंगे कि ऐसे दिव्य सोच वाले बनाएंगे तुम सब को अरे भाई वो तो जा चुके हैं सबादी में बनाएंगे मतला बनाएंगे इसका मतलों उनका आना निश्चित है पहले शब्द से और वो दिव्य बनाएगा वो बना सकता है और सजनों घर के चार लोग नहीं संभलते हैं घर के कैसे सब को संभाला अंदर से संभाला बाहर से संभाला और माराजी ने ये बातें आज से नहीं तीस साल पहले कहीं हैं ऐसा संघर्ष आएगा ऐसा संघर्ष आएगा जहां विश्वास निश्था कि प्रिक्षा होगी मुझे एक विदेशी स्वामी है हमारे उनका फोन आया आज से दस दिन पहले तो महराजी की बाते याद करते करते कहते कि भाईया महराजी ने मुझे आज से तीस साल पहले एकानमे बानमे की बात है तब कहा था कि देखो उस वकट आपको मालुम है किसी-किसी घर में वो बाता टैल वाला घुमाने वाला किसी-किसी के घर में महले में एक होता था सारे महले के फोन भहीं आते थे ऑटता पोन थक जाती थे औरइल करते-करते तो फोन यह होता था यह मुवाइल तो बाइल तो बाद हमें आए, कहता है उस वकत महाराजी मुझे कहने लगे, एक समय ऐसा आएगा, जब एक ही जगह से सत्संग होगा, और सारे सुनेंगे, तो कहते हैं महाराजी, जो दिल्ली बेठे वो भी सुनेंगे, कलगत्ता बेठे वो भी सुनेंगे, जो विदेश में बेठे वो भी, एक ही सत्संग से सारे सुनेंगे, जब एक है, ऐसा ही होगा, और बचारे क्यों बाउंस होगी, उसको कहा समझ आएगा, क्योंकि टेक्नोलोजी तो बाद में आई है, मुवाइल बाद में आए है, इंटरनेट बाद में आए है, तो उस दिन कहरा था, महराजी की बात, तीस सर पुरानी बात, आज वो महसूस मैं करता हूँ, कि वो कहां तक देख रहा था, आज वो बता रहा था, कि हम सब लोग देखते हैं, कि वाक्य में ये महराजी का संदेश मिल रहा है, कैसे संभाला, एक जगा से ससंग होता है, दुनिया देखती है, उसके वचनों को नहीं समझ सकता, वो कब की बात कर रहा है, तो इसमें कि बनाएंगे आकर तुम सब को दिवी इतना, कि दुनिया भी चर्णों में आके जुकेगी, बनाएंगे तुमको वो सुख सिंदू निर्जर, शान्ती के ऐसे, ऐसे सुख का सागर बनाएंगे, ऐसा अंतकरन बना देंगे आपका, कि कभी शान्ती, शान्त रहोगे, अरंद में हमेशा रहोगे, यह घोषना नहीं तो और क्या है, यह भविष्य की घोषना है, प्रेवियों, सत्संगियों, जागो, समझो, एक-एक शब्द को समझो, कहीं मौका हाथ से निकल ना जाए, फिर पश्टाने के लावा कुछ नहीं रहेगा, जो कुछ करने का समय, आज ही करने का समय है, और उसके बाद, उसका ममत्व रूप देखते हैं, जैसे माँ समझाती है, पिता समझाती है अपनी अउलाद के लिए, तो रुकना ना, जुकना ना, चलते ही जाना, हर दुविदा को नाको चने चबुआना, दुविदा भी दुवदा में पढ़कर के सोचे, असमभा वे शिष्य को पत से गिराना, तो रुकना ना, तो अपने गुरू से संबंदर कर, रिष्टा वो जोड, तेरे को गुरू के लावब कुछ दिखना ही नहीं चाहिए, तू और तेरा गुरू, और बीच में तुम्हारा करम, फांसला कैसे तेह करना है, बस, लेकिन, रुक जाते हैं, खड़े हो के सोचने लगते हैं, हां, ट्रेन में सफफर करते हो, तो उतर के बार, प्लेट फर्म पे खड़े हो जाते हैं, आपके स्टेशन पर सब कुछ देख लें, जाए गाड़ी निकल जाए, नहीं, बैठे रहते हो, दिखता जो, दिखता जो, आगे बढ़ते जो, बढ़ते जो, जुकना ना, किसी परलोबन में मत आना, तू चल, चल, बढ़ता चल, तुझे नहीं कुछ एखना, क्या होता है, क्या नहीं, एकला चलो रही है, तू अकेला चलने वाला, तू चल, तू दाएं-बाएं मत देख, हर दुविदा को, कितना द्वन्द, कन्फ्यूजन तुझे आजाए, तू भज़ना मत, कोई तुझे सुनाए इधर से, इधर से निगालो, कोई सुनना नहीं, उसकी सुनना है, उसकी सुनने के लिए आए है, जन्मों जन्मों से सारे, ये सुनते ही रहे हैं, और जो सुनगे उतने भरमित होगे, उसकी सुनो, वही करो, उसी में आपका कल्यान है उसी में समाज का कल्यान है उसी में विश्व का कल्यान है दुविदा भी दुविदा में पढ़कर के सोचे असमभव ऐसा साध है कि इसको कोई फरागी नहीं पढ़ता यहां तो हवा मार दो कान में तो अंदर उथल पुथल बदहजमी शुरू हो जाती है ऐसे नहीं होता सच जन्म ये साधकता नहीं है हम साधना उसकी करने उसके हो नहीं आए है उसके लिए बड़े जन्मों के बाद पूर्ण गुरु मिला है, पूर्ण ग्यान मिला है सच का मार्ग मिला है, मौका मिला है अफसर मिला है, कमाल है इसको अफसर में वो हम सुनते हैं न कि समस्याओं को अफसर में बदलना यही तो कला है, हर समस्या में कुछ न कुछ पड़ा है, उसको डिकोड करना है हिमत रखनी है तुम संतान मेरी सधारण नहीं हो आई जहां में अकारण नहीं हो तुम मरजुन हो मेरे हनुमान हो तुम मेरी आखों के तारे मेरी जान हो तुम संतान कहा है संतान का धर्म ये कल्यूगी संसान माबाप की परवानी कोई कुछ नहीं भाई, ये संसतान भगधवान ने स्विकार किया है अरवों में से आप सब को हम सब को हमारी निचुना है, ग्यान से जुड़ा है क्या ग्यान की कदर है हमें? क्या हम समझ पाए ग्यान की वैलियों? नहीं? तो फिर कैसे हो? कैसे हम वो सम्मान दे पाएंगे वो पिता माता हम तो संसार जनम देने वालों को वो सम्मान नहीं दे पाते तो भगवान वो तो भगवान होके वो माता पिता बन के हमें समझा रहा है उमीदें ये तुम से है मैंने लगाई चम को गगन में सितारों की नहीं उमीदें ये मेरी ना तुम तोड़ देना भक्ती के पत को ना तुम छोड़ देना क्या दर्द है उसका बड़ी मुश्किल से तुझे पकड़ा है बड़ी मुश्किल से तुझे लाइन में लगाया है मैंने बहुत ढूंडा तुझे तो मैंने ये उमीद लगाई है कि अब जैसे हर माढबाफ सोचते है कि इसकी उलाद उससे बड़ी हो महान हो तो बगवान कहते हैं सद्गरू कहते हैं कि चमको गगन में सितारों की ने आई उमीदें ये मेरी ना तुम तोड़ देना जिसने वो उमीदें तोड़ी हैं याद रखना जन्मो जन्मो तक वो भूगना पड़ेगा उससे मुक्त नहीं हो सकते जो दर्द दिया है उसने कितनी थकान कितना कुछ कितने जन्मों से पीछे लगा इस दलदल से इस कल्यूग से इस माया से इस कर्मो संशकारों से निकाल के अपने नजदीक लाने में उसकी मेनत को कौन जान सकता है उसने हमारे लिए क्या मेनत की है हमने क्या किया है क्या किया है negativity, negative सोच है बस जो चीज को जैसे सोचना चागिए वो सोच क्यों नहीं आई जूट ए जगत की चका चौन्द में फस मुझसे कहीना तुम उखोड लेना संभालूँगा तुझको तुविश्वास तो कर तज सबकी आशा मेरी आश तो कर तुझसे मिलूँगा मैं हूँ सिर्फ तेरा मुझसे मिलन की आश तो कर तेरी पयास, प्रियास होती हुआ इतना कभी ब्रहमधारा ना रहा में रुकेगी बनाएंगे तुम सब को हम दि्वितने के दुनिया क्या बात है इतना ममत्व, इतना तो बाप नहीं सोच सकता हमारा जिसने हमें जन्म दिया यहां तक मां नहीं सोच सकती अब चितावनी डगर ना यह आसान फिसलन बड़ी है विकारों की पगपग में खाईयां बड़ी है सजगो के चलना, कहीं गिरना जाना अवसर यह दुरलब ना मौका गवाना, वैसे तो वो साथ है हमेशा, लेकिन हमारा पुर्शार्थ के लिए हमें प्रेरित कर रहा है याद रख, तुझे जो मैं रास्ता दिया है सफलता का उच्टम उचाई तक पहुंचने का यह असान नहीं है फिसलन है इसमे फिसलन से बड़े साफदानी से चलते है फिसलन किस चीज़ की? विकारों की? परलोबन की? लोब की अंकार आजाता है यह मुझे कैसे कह दिया? यह कैसे हो गया? मैं तो यह कर दो ससंग छोड़ दिया, सेवा छोड़ दी यह करना, और एक पई रुकेगा तू है, ज़ग तेरे जैसे लाखों है क्या फरक पड़ेगा? वो अकेला ही बड़ा है वो अपना मिशन पूरा करके आता है वो तो एक खेल रचता है सबको सम्मिलित करने के लिए, सबके कल्यान की सोच है क्योंकि सारी संतान उसकी है इसलिए वो सबकी चिंता, सबको प्यार करता है हम नहीं करते हैं हम तो अपने माबाप को नहीं करते हैं जनम दिया, हम उसको क्यों, क्यों केस्टीज़ी समझ नहीं है अभी तो अरंब है अंत नहीं है, ये काल रात्री अंंत नहीं है अभी तो बवंडर उठेंगे भेंकर पत्में बढ़ेंगे और शूल कंकर, ये जो समय बीत रहा है ये आपको समझ नहीं आ रहा है ये मारेजने 2017 में चार जून में और आपको याद होगा 5 जुलाई 2017 में हमरे कोट का फैंसला आ गया इसमें हम भी जाई हुआ है उसके बाद मिशन की दिशा क्या बनी 90 डिग्री 90 डिग्री से परचार बहुत बढ़िया चलने लगा वो बाते फिर बूल गए अभी तो बवंडर उठेंगे भी अंकर पत्में बढ़ेंगे और शूल कंकर गटाओं का गर्जन विकल मन करेगा सगंतम बढ़ेगा ना कुछ दिख पड़ेगा विकट आधिया दृष्टी धूमिल करेंगी ब्रमित बुद्धी होगी न धीरज धरेगी क्या बात कही है सारी सारा इतिहास तो खोल के सामने रख दिया लेकिन आल अफ सड़न 23 मार्श 20 को लॉग्डम हो गया अचानक सब कुछ बंद क्योंकि मारश जी ने जो बाते कहीं थी जो आज से 30 साल पहले कहीं थी सत्संग बंद हो जाएंगे सत्संग भवन बंद हो जाएंगे बंदी तो है किसम से कोई आ नहीं सकता जा नहीं सकता सत्संग होने रहे एक साल से ग्यान बंद हो जाएगा तो सोचते थे यह ऐसा कैसे हो जाएगा यह कैसे क्या रूप था उसका बंद हो गया ग्यान मिलना बंद हो गया बवन बंद हो गया सेवाई नहीं मिलेंगी सेवा नहीं मिलना ही लोग तरस रहे हैं लेकिन जिनकी अंदर सेवा की निष्ठा है जिनके अंदर ये पुकार है जिनके अंदर से हुड़क है जिनको फिकर है मैं आज भी ऐसे सत्संगियों को ऐसे भाईयों को जो अपने घर से ज़्यादा चिंता गुरू-गर्की करते हैं मैं उनको सिर जुका के परणाम करता हूं जो लगे हुए हैं और हम इस मंच से हमेशा सेवा के लिए प्रेरित करते रहते हैं। कर लो, यह मौका है। जिसके पास है करो। जिसके पास नहीं है। बचारे के पास काम नहीं है, दंदा नहीं, रोटी का। वो भी मालक के सारे अपना टाइम काट रहा है। पर जहां कुछ है, उसे करना नहीं चाहिए क्या। यह किसी पे मानव, यह सब कुछ, सब कुछ गोबिंद का है। यह शरीर भी उसने वापस ले लेना है। यह सब कुछ यहीं छोड़के जाना है। अपने हाथों से हम कुछ अच्छा करें। तन की सेवा, मन की सेवा, धन की सेवा, जो उपलब्द होती, वो जरूर करो। क्यों ना कहें। यह धर्म है हमारा। आप हमारे अपने हैं, हम आपके हैं। हमारा परिवार हैं। आपके कल्यानकी नहीं सोचें। ना कहें। इस मंच से, सच बोला जाएगा। अपने इन सब चीजों को त्याग कर समझने की कोशिश करो। अपने विकारों अपनी सोच को अलग रखके, गुरू की सोच के साथ जुडो। गुरू की मत तु ले याने, भग्ती भी ना बहुत दूबे से याने। गुरू की मत से चल सकते हो, गुरू के मार्ग पर अपनी मत से नहीं। अभी तो बवंडर उठेंगे भ्यंकर, पत्में बढ़ेंगे और शूल कंकर, घटाओं का गर्जन विकल्मन करेगा, सगंतम बढ़ेगा, ना कुछ दिख पड़ेगा, विक्टांदियां दृष्टी धूमिल करेंगी, भ्रमित बुद्धी होगी, ना धीरज धरेगी, बु कैसे चलेगा, यह खत्म होगा, लेकिन इसमें साब फिल्टर हो जाएंगे, साब रिफाइंड हो जाएंगे, सब निकल के आजाएंगे, सब की प्रत्वाई निकल के बार निकलेगी, कौन क्या है, तबी तो वो बात सिद्ध होगी, बनाएंगे आकर तुमें जो जो उनको दिव्व बनाएगा, यह खोशना है, और आगे क्या कहा, भविश्यत, ने, उचे महल भर भर आकर गिरेंगे, जो दिखते आचल हैंगो कल को हिलेंगे, ना चलबल ना दोगल का चद मटिकेगा, जो कप्ती है निश्चित कल को मिटेगा, यह खोशना कर दी, यह मिशन पवित्र होने की उस फिल्टर में बहुत माहीन फिल्टर लगा दिये, सुनते देना बहुत साल पहले च्छना लगेगा, वो च्छने लग रहे हैं, बरीक बरीक च्छने लग रहे हैं, और यह चल रहे हैं, उचे महल भर भर आकर गिरेंगे, तो सादक ने कहा मारा जी, यह कि जो लोग जैसे है निया दिखाती हैं अपने आपको, रिफलेक्ट करते हैं, उचे महल भर भर आकर गिरेंगे, दिखते हैं अचल, जो लगते हैं अचल हैं यह बड़े अस्तिर हैं, यह तो बहुत बड़े सादक हैं, तो वो गिर जाएंगे, सब कुछ सामने ही आजएग प्रार्थ, सच निभेगा, और वो ताकत भी देगा, चाहे कोई कैसा भी क्यों ना हो, उसको बल देता है, जो सचाई पर है, जो प्रार्थ ना करता है, और जो सच के साथ है, जो सिधानतों मारेजी के सिधानतों को लेकर जीता है, वो नहीं ही लेगा, आगे क्या कहते हैं, भविष्यत तुझे अपना खुद ही है लिखना यह तुम पर निर्भट टिकना न टिकना तेरा भविष्यत तेरे हाथ में तु कैसा अपना भविष्याता है यह चितावनी है चल नहीं चितावनी भविष्यत तुझे अपना खुद ही है लिखना तुम पर निर्भट टिकना न टिकना समय आज का है जो उसको संभालो कठिन साधना तप में खुद को टपालो क्या है 2017 की बात है जब मारी की समाधी का कठिन समय है ये बहुत कठिन समय है भविश्यत भी तुझे अपना लिखना है भविश्यत तुझे अपना खुद ही ये लखना तुम पर निर्भट टिकना समय आज का है जो उसको संभालो कठिन साधना तप में खुद को टपालो निज श्रद्धा की नीम मजबूत कर लो तो अपनी श्रद्धा को बहुत मजबूत कर ले अब इमारत तभी खड़ी होगी इस नीम के उपर निज श्रद्धा की नीम मजबूत कर लो जो अब तक है सीखा वो चरितार्थ कर लो जितना सुना है माराजी के पास बैठके वहां 10 साल, 15 साल, 20 साल, 5 साल जितना भी सीखा है जो सीखा वो जीवन में अब चरितर में उतरना चाहिए जो अब तक है सीखा वो चरितार्थ कर लो मुझे अपने अंते करण में बसा लो जो बाहर का नाता वो अंदर बना लो अंदर जाओ अब अंदर अंदर मेरे से नाता जुड़ेगा अब मैं सुक्ष्म हो गया हूँ अस्तूल नहीं रहा भाग के जो जी पढ़ाम कर ले न अब मैं तो बस गया हूँ अब अंदर आओ क्योंकि अंदर ही आके कल्यान होगा यहीं सुरक्षा है यहीं पूर्ण सुरक्षा है जो बाहर का नाता वो अंदर बना लो सतत साधना तब का दंड हाथ लेकर चरेवेती धुन को सदा गुन गुना लो तू चलता चल इस ग्यान का दंड हाथ लेकर ग्यान को साथ लेकर विवेक को साथ लेकर तू बढ़ता चल तू कहीं नहीं गिरेगा तेरा कहीं निक्सान होगा, कोई तुझे नश्ट नहीं कर सकता लेकिन तुछ चलता चल, रुकना नहीं है रुकना नहीं है, उलजना नहीं है पूरी चितावनी दे दे उनों और उसके बाद, क्योंकि चितावनी संसनी है कावी उसके बाद कितना होशला दे रहे है उसके बाद समधान की और ले जा रहे है मैं अंदर हूँ तेरे बाहर नहीं हूँ मुझे कैसे समझो कि मैं जाहिर नहीं हूँ ये आंधी ये तुफान मेरी ही रचना सुनो जरा समझो आप प्रेमी हो विवेकी हो आप समझो जरा ये आँदी ये तुफान मेरी ही रचना ओ नादान संशे निशाचर से बचना बस इस राक्षत से बचना इस निशाचर से बचना ये शंका ये जो शंका है न शंका में कितने उड़े लोग क्योंकि ये परिक्षा का काल है न सादिकों का उनको फिल्टर भी करना है तीस साल दिये काम इतना नहीं है के पांसो साल चले मालिक ने अपना मिशन पूरा करना विश्मिया शान्ती आज हाहा कार मची पूरी दुनिया में विदेशों में देख लो विश्म के अंदर कौन सा कंट्री है जो शान्त है व्याकुल है मानवता तरस्त है मालिक को अपना मिशन उनको योजना पता जिसने बनाया है उसको सब पता है क्या करना है यह गरजन यह सरजन है लीला का सबंग यह जो कुछ भी हो रहा है यह उसी लीला का दर्शन है यह लीला है अगर उसके साथ जुड़े हैं तो घबराओ मत हिम्मत विजेता हो आप विजेता हो बस चलते रहना जुड़े रहना उसकी माननी उसको देखना विजेता हो आप हारे हुए नहीं हो आप विजेता हो ये विश्वास रखने ये होसला रखना अपना थमेगा तभी पत का हर एक बवंडर हो निर्भै बढ़ोगे मिटेगा हर एक डर तभी खत्म होगी तुफानों भरी रात तभी तो मिलेगा तुम्हें मेरा जिर साथ किदर ले जा रहें समधान सल्यूशन यह थब कुछ थम जाएगा एक टाइम आएगा थमेगा तभी पत का हर एक बवंडर जब हम माराजी ने जो पीछे कह चुके खुब साधना करेंगे सेवा करेंगे लगेंगे विश्वास शद्धा संतुलन पर खरे उतरेंगे और यह नहीं किसी ने कुछ कह दिया तो क्या गोली लग गई यह प्रिक्षा का समय है यह काल है यह काल का प्रभाव है यह होगा यह सहना पड़ेगा यह चलना पड़ेगा अगर बनना है तो फिर मिटना जरूरी है मिटे बिना बन नहीं सकते एक नया घर बनाना तो पुराने को राक करना पड़ता है तोड़ना पड़ता है, फिर नया बनता है, फिर नीम पक्की बनाई जादी, यह पता नहीं कब युगों से बने हुए हमारे घर, बिलकुल छनी हो चुके हैं, क्या है, टूट फूट चुके हैं, खसता हालत में हैं, तो अगर नया बनाना तो तोड़े गाई ना, तो मिटना पड़ता है, मिटने के बद बनना पड़ता है, फिर बनाता है, फिर वो अपने हाथों से बनाता है, यह याद रखना है, जो मिटने से डरता है, वो बन नहीं सकता, जो सहन शीलता नहीं है, जिसके अंदर वो चल नहीं सकता है इस मार्ग पर, याद रखना इस बात को, अग तो इच्छा है, मेरे भगवान की भी, और हम भाई बहनों की, इस दिविजोती परिवार की भी, आप सभी अनन्द में, खुशी से, और पीच में न रुक जाए, मन्जिल तक पहुंचे, मन्जिल तक थमेंगा, तभी पत का हर एक बवंड़ हो, निर्भय बढ़ोगे, मिटे गार, आप निर्भय बढ़ोगे, सब रास्तेों के, रुकाफटे खत्म हो जाएंगी, तभी खत्म होगी, तुफानों भरी रात, ये तुफानों भरी जो रात है, जिससे घबरात है, पतानी खत्म होगा, अब कोई और वाइरस आ गया, अब कुछ और हो गया, अब धर्ती हिल गई, अब तुफान आ गया, अब जंगलों में आग लग गई, अब बाढ़ आ रही है, डूप रहे हैं, दुनिया मर रही कही हैं, एक्सिडेंट हो रहे हैं, क्या बसे, महारजी ने का ना, सावधान हो जाओ मेरी, कोटी-कोटी संतानों तुम, आशुतोष का चक्रिश अल्ला है, है इसको पहचानतों, पहचानों, कैसे पहचानों कि बुद्धी से, नहीं, प्रार्फना से, साधना से, सेवा से, उसके बन कर, वो प्रेम, वो उसके लिए लगन, वो पागलपन लेकर, वो साभ पहचान करा दे, धन्य हो आप, जो साथ साल तक आप तक चुड़े हुए हैं, आपकी निष्ठा शद्धा बनी, मैं आपकी शद्धा को भी परणाम करता हूँ सब को, कि आपने अपनी शद्धा को संभाला हुआ हैं, आप चल रहे हैं, हमारी प्रार्थना माराजी के चड़न, माराजी आपके ये बच्चे सभी, अन्तिम्श्वास तक, आपके लक्ष तक पहुँचने तक, इनकी गतीना रुके माराजी, ऐसी किरपा करना, है ये, हम सब के लिए है, समस्त मानफता के लिए, अब भी मौका है, कुछ कर सकते तो कर लो, बनाएंगे आकर तुम्हें युग निर्माता, दिलाएंगे ये गौरफ नव युग विधाता, बनाएंगे आकर तुम्हें युग निर्माता, कौन सा युग नव युग जिसकी बाते मारा जी 2013 में सब को सुनाते रहें समझाते रहें कोयल का माधुरे ना छपता कागों के शोर में सिर्फ तुमारी हाथों की विजे पता का भोर में अरे लिखोगे कल नव युग का एक निया इतिहास तो उस नव युग की बात की है हर दूइदा में हमें पाओगे ये नव युग उस नव युग के निर्माता होंगे आप बनाएंगे आकर तुम्हे युग निर्माता दिलाएंगे ये गौरव नव युग विधाता ये गौरव परदान करेगा क्योंकि जो वहां तक निभाएगा जो उनकी आने तक हिम्मत रखके उसी निष्ठा को साथ लेके चलेगा उसी जोश को उसी प्रेम को लेके चलेगा उनके साथ तो ये होगा लेकिन जो तो धंधन गुपाल ये हमें सोचना है इतनी सोचने साथना हमसे नहीं होती सेवा हमसे नहीं सत्संग नहीं सुनते मैं हैरान हूँ लाखों लाखों लोग बैठे हुए हैं घर में सत्संग जारा है घर में आपके हाथ में सत्संग है कई चल के नहीं जाना बस चड़ के नहीं टैक्सी में ने जाना, कि पैसा ने किराया ने खर्चनाा लेकिन वो भी दुरभाग गया दुरभाग गया है वो थे सथसंग भी नी सुन पाते और फिर क्या काएंगे सब कल्याण हो जये ऐसा क्यों हो गया किस मुम से कह देती है अब हमारा योगदन क्या है सर्वस लुटाना काल ले जाए सब कुछ हमारे शरीर को भी लुट के साब कुछ क्या हम नहीं जाएंगे काल के जग महा काल को अर्पित करें उसके लिए कर दें, हाथों से कर दे सजनो तुम हो मेरे प्यारे हो मेरे दुलारे इसी है तु तुम को यह बतला रहा हूं खुद को सवा रहो, खुद को निखारो करो साधना यही समझा रहा हूं पर्तिक्षा के संगस्वे निर्मान कर लो संदेश यह तुम तक मैं पहुंचा रहा हूं जो अब है समय फिर यू कल ना रहेगा भावी की तस्वे दिख़ा रहा हूं इतनी वार्निंग, इतना कुछ को ई किसी को पता हो तो वो तो एक पल नहीं खराब करता है एक सेकंड ही हराब करता वो तो सोचता है वो हमेशा अपने उपर काम करता है यह जो एक साल भीता नहीं लोक्ड़ॉन का साद को ये अपने उपर काम करने के लिए मिला आप क्या सोचते कि आप सारी संसार को ग्यान दे के वो बदल देंगे? नई सेवा की है आपने तीस साल जब तक जीवन है करनी है लेकिन ये समय हमें केवल अपने उपर काम करने के लिए मिला है कि अपना अपना स्वाध्याए अपने अंदर चिंतन और अपने को सुधारें अपने को निखारें और जब अपने को सुधारेंगे निखारेंगे अपने आप उस मिशन में डट जाएंगे लग जाएंगे जोंक देंगे अपने आपको फिर ना तू कहना ना चेताया मैंने सोवो ना खोवो यह चेता रहा हूं सतत साधना तब की अगनी में तब कर धीरज धरो जल्दी मैं आ रहा हूं धीरज धरो जल्दी मैं आ रहा हूं धीरज रखना कहीं अधीर होके इस रास्ते से लग मत हो जाना धीरजदरो जल्दी मैं आ रहा हूँ धर्ती सजाने को मैं आ रहा हूँ अपना बनाने को मैं आ रहा हूँ कुंदन से निखरोगे जब तुम उसी शन खुद में मिलाने को मैं आ रहा हूँ धीरजदरो जल्दी मैं आ रहा हूँ सजनों कुछ रहे हैं बाकी? कुछ लगता है आपको कुछ रहे हैं बाकी? जो कह दिया है, हम अपने जीवन के अंति मिश्वास्ता जोक दें मैं अंत में यही काऊँगा, खुब डट के सेवा कर लो, डट के साधना कर लो, यह कोई कहने की चीज है, क्या हमें समझ नहीं है? यह अपने आपको सुधारने और बदलने का समय, फिर यह समय नहीं है, युगो युगो तक नहीं है किसी को समय मिलता, यह संधीकाल की बेला, नवयुग का आगमन, पूर्ण सद्गुरु की प्राप्ति, पूर्ण ब्रह्म ग्यान, यहात्मिक जीवन जीने के आप ही हैं, जिन से माराजी बहुत कुछ क्राएं, वो तो पीछे आज तक रहे हैं, इतुना बड़ा संगठन कर दिया हैं, वो पीछे ही रहे हैं, वो कभी आगे आएं, कभी किसी टेलिवीजन में आएं, कभी यह कर दो, नहीं, जो लोग भी आते थे, अच्छा आप मिलो, एक बार मुझे बहुत कि भारत सरकार से, एक मंत्री जैया कहते हैं, यह अच्छा आप मिलो, मैं प्रार्थना की माराजी हो, आप दर्शनों के, नहीं नहीं आप मिलो हमने, और आप, रिक्षा पुलर दो बैटें, उनके साथ ससंग कर रहे हैं, वाँ, वाँ, दिव्वेता है, आप मिलो, वो अपने आपको आगे नहीं करने वाले, इसलिए आप, आप, बहुत महान है, माराजी ने यह किरपा की है, यह मौका मत खो देना, मैं तो हाथ जोड़ की आपके सामने का, यह समय मत खो देना, दुबारा नहीं आएगा, यूगों यूग में हजारों जन्वों लेकर यह समय नहीं मिलेगा, यह स्रिष्टी का संचालन तो चलता रहेगा, आना जाना, चलता रहेगा, लेकिन ये समय नहीं आएगा, ये नव्युग, ये रास्ता, ये ब्रह्म ग्यान, ये बहुत बड़ी दौलत है महरा जी, एक ही प्रार्थ न करनी है, हमें सद बुद्धी दो, हमें सद बुद्धी दो, हमें आपके मार्क पर चलते रहें, इनी शब्दों के साथ, मेरी बात को आपको ठीक ना लगी हो, आपको आहत हो, तो मैं आपसे शमा याजना करता हूँ, लेकिन मैं एक भाई की तरह, मुझे आप सब संगत से, क्योंकि भगवान की संतान है, हमारे बहन बाई है, इसलिए एक प्रेम है, इसलिए कहा कि आज साथ साल होने वाले है, तो उसके बाद आपको कम से कम महराजी की सारे बाते याद तो आए, उनका है, फ्रेम क्या है, हमें किस फ्रेम में फिट होना है, इतना ही कहते हो, मैं यहीं अपनी बात को, महराजी की चो प्रेड़नाओं को उनको विराम देता हूँ, बोलिये सत्गुरु दे भगवान की, जै, सचे दरब वार की सेुआ है, मुपको कुए प्रेड़नाओं की चुआ है, हमें अपनी में आपको की चुआ है, इतना हादा के लिए ला दोद्यार बात पक्ती है, वहीं जो घुआ है। झाल झाल